Hello everyone and welcome to Coding Stack. मेरा नाम है यश और आज हम लोग सीखने वाले हैं Math class के बारे में। Math class आपकी प्री डिफाइंड java की एक क्लास है। इसका यूज़ करके आप बहुत सारे काम अपना इजी कर सकते हैं और इसके कुछ अच्छे अच्छे प्रॉपर्टीज़ वगैरह है, हम उसको अभी देखेंगे आगे इसी क्लास में। तो चलिए एक एग्जांपल समझते हैं। जैसे हमारे पास एक नंबर है int a equals to 5 and int b equals to 6, ठीक है। अब आपको इन दोनों का मैक्सिमम प्रिंट करना है, ठीक है। तो आप सिंपली करो sys out, उसके बाद आप लिखो math dot max। इधर आप देखो बहुत सारे ऑप्शंस आपके पास आ गए हैं, तो आप इंट इंट वाला करो क्योंकि आपके दोनों नंबर इधर इंट है, तो मैंने इंट ए इंट बी वाला लिया है, इंट ए इंट बी, ठीक है। अब ये क्या करेगा, आपको इन दोनों का मैक्स प्रिंट करके दे देगा, ठीक है। तो इन दोनों का मैक्स है आपका 6, तो इधर रन करेंगे इसको तो इधर आपका 6 प्रिंट हो जाएगा। ये देखिए आपका 6 प्रिंट हो गया। सेम अगर आप इधर मिन भी यूज़ कर सकते हैं, तो ये क्या करेगा, इन दोनों का मिनिमम वैल्यू आपको दे देगा। ये देखो 5 दे दिया है। अब इसमें एक और फंक्शन भी होता है एप्स का, एब्सोल्यूट वैल्यू देने का। इसमें क्या होता है एब्सोल्यूट वैल्यू में कि आपका अगर कोई नंबर नेगेटिव है तो एब्सोल्यूट क्या करेगा, उसको पॉजिटिव बना के आपको रिटर्न करेगा। फॉर एग्जांपल अगर आपका नंबर -5 है तो आपको 5 देगा, -6 है तो आपको 6 देगा, और अगर आपका नंबर पॉजिटिव ही है तो उसको एज it is रहने देगा, उसको चेंज नहीं करेगा। समझ रहे हो मैं क्या कहना चाह रहा हूँ? तो अगर आपका एक नंबर है int a equal to -5 और अगर आप एब्सोल्यूट ऑफ ए करो तो ये क्या प्रिंट करेगा, आपका 5 प्रिंट करेगा। पर वही अगर आपका नंबर 5 ही रहा तब क्या प्रिंट करेगा ये, तभी 5 ही प्रिंट करेगा, ठीक है। यानी अगर नंबर आपका पॉजिटिव है तो कुछ नहीं करेगा, उसको एज it is रहने देगा, और अगर आपका नंबर नेगेटिव है तो उसको पॉजिटिव करके आपको दे देगा। और भी मैथ्स के कुछ अच्छे फंक्शंस होते हैं, जैसे एक होता है सील वैल्यू। सील क्या होता है, आपका सीलिंग वैल्यू देना। अब सीलिंग वैल्यू क्या है मैं बताता हूँ आपको, एक सेकंड रुकिए। Double d equals to, let से आपका कोई नंबर है डबल d equals to 3.1415, ठीक है, ये आपका कोई नंबर है। अब आपको इसका सील वैल्यू देना। अब सील वैल्यू क्या होता है, तो मैं वाइट बोर्ड खोल लेता हूँ। तो चलिए वाइट बोर्ड पे आ गए। आपके पास एक नंबर लाइन दिया हुआ है, ठीक है, नंबर लाइन दिया हुआ है। इधर कहीं आपका 0 रहेगा बीच में, इस तरफ आपके नेगेटिव नंबर रहेंगे -1 -2, -3 and so on up to minus infinity. And इस आपके ज़ीरो के राइट साइड रहेंगे पॉजिटिव नंबर, जैसे 1 2 3 फिर 4 5 and so on up to infinity, positive infinity, ठीक है। अब आपका इधर नंबर था 3.14, ठीक है। तो 3.14 आपका 3 और 4 के बीच में यहाँ पे कहीं लाई करेगा, इधर लाई करेगा, ये आपका 3.1415, ठीक है। तो अब सील वैल्यू, सील फंक्शन क्या करेगा, आपका इसका सीलिंग देगा। सीलिंग यानी आप ये समझो कि ऊपर का वैल्यू देगा। ऊपर का वैल्यू इन the sense आपके इस नंबर लाइन में जो भी इंटीजर इसके राइट साइड में होगा ये वो आपको देगा सील फंक्शन, ठीक है। तो 3.14 था आपका नंबर, तो इसके राइट हैंड साइड आपका जो भी पहला इंटीजर आएगा वो आपको प्रिंट कर देगा। तो इधर आपका नंबर 4 था तो इधर 4 प्रिंट करेगा। आप इसको रन करोगे तो ये देखो 4.0 प्रिंट कर दिया है, ठीक है। और हाँ, ये जो सील फंक्शन है ये डबल वैल्यू रिटर्न करेगा। आप इधर देख सकते हो ये डबल डी, सॉरी एक सेकंड रुकिए, मैं इसको ऐसे दिखाता हूँ, कंट्रोल स्पेस, अरे एक second, ceil control, okay, math dot ceil. तो ये देखो इधर कोलोन के बाद डबल दे रखा है, इसका मतलब ये डबल वैल्यू रिटर्न कर रहा है और ये डबल वैल्यू ही लेगा, ठीक है। तो आपका ये सील वैल्यू था। अब इसी में आपका एक फ्लोर वैल्यू होता है, फ्लोर फंक्शन होता है। अब फ्लोर फंक्शन क्या करेगा, आपका इस नंबर का के लेफ्ट हैंड साइड जो भी पॉजिटिव इंटीजर रहेगा, जो भी इंटीजर रहेगा पहला, वो प्रिंट कर देगा, चाहे पॉजिटिव हो या नेगेटिव हो। फ्लोर वैल्यू है 3.1415 का फ्लोर वैल्यू इधर लेफ्ट हैंड साइड सबसे पहला इंटीजर 3 है, तो इधर 3 प्रिंट कर देगा, 3.0, ठीक है। तो देखो 3.0 प्रिंट कर दिया। और भी इसमें कुछ फंक्शंस होते हैं, जैसे आपके कुछ ट्रिग्नोमेट्री वैल्यूज़ होते हैं। उसके पहले आपके पास लेट से एक एंगल है, इंट एंगल इक्वल टू 30, आपके पास एक 30 है, इसको डिग्री में ले लो, ठीक है, इन डिग्री 30, ठीक है। अब आपको इस डिग्री को रेडियन में कन्वर्ट करना है, तो आप क्या करोगे, double radian equals to math dot 2 radians, ये देखो इधर 2 रेडियंस और इसमें आप डिग्री डाल दो, ठीक है। तो ये क्या करेगा, ये जो 30 डिग्री है इसको रेडियन में कन्वर्ट कर देगा। अब मैं इधर एक बार ये रेडियन प्रिंट कर लूँगा, ठीक है।
तो ये देखो 30 degree in radians is 0.523598 and so on, इतना बड़ा नंबर है। अब मैं क्या चाह रहा हूँ कि अब मेरे को इसका साइन वैल्यू प्रिंट करना है, साइन 30 डिग्री, ठीक है। तो ये होता है मैथ डॉट साइन, इसमें आप डालो रेडियन, ठीक है। अब रेडियन क्यों? क्योंकि ये जो साइन फंक्शन है ये रेडियन से काम करता है। अगर आप 30 डिग्री लिख रहे हो, साइन 30 डिग्री आपको निकालना है, तो पहले 30 डिग्री आपको रेडियन में कन्वर्ट करना होगा, उसके बाद इस साइन के उसमें डालोगे तब जाके सही वैल्यू प्रिंट करेगा, वरना कुछ भी प्रिंट कर देगा और आपको समझ नहीं आएगा। तो साइन 30 डिग्री होता है आपका 1/2 यानी 0.5। तो ये देखो ये आपका लगभग उतना ही पड़ रहा है 0.5, ठीक है। तो ये वो प्रिंट करेगा। इसको करने का एक और तरीका है कि आप इसको कमेंट आउट कर दो, ठीक है, और इधर आप लिखो math dot to radians and इसमें आप डाल दो डिग्री, ठीक है, तभी भी आपका ये यही प्रिंट करेगा। एंड इसी के साथ साथ इधर आपके कॉस वगैरह भी होते हैं, कॉस का फंक्शन होता है, टैन का फंक्शन होता है, आप ये सारे नंबर्स भी ले सकते हो। ये देखो कॉस 30 डिग्री 0.8, ये होता है √3/2, ठीक है। √3 होता है 1.732, अगर अप्रॉक्स की बात करें 1.732 होता है, बाई 2 करोगे आप तो 0.866 आएगा आपका। तो ये वही प्रिंट किया इधर। एंड सेम इधर आप tan value भी प्रिंट कर सकते हो, tan, ठीक है। अब tan 45 आपका 1 होता है, ठीक है, तो इधर 45 ही ले लेते हैं, tan 45। तो ये देखो 0.999999 आ रहा है आपका, which is approximately equal to 1। तो इधर आप ऐसे ये मैथ डॉट टैन वगैरह का भी फंक्शन यूज़ कर सकते हो। अब लेट से आपको कोई सर्कल का एरिया निकालना है, सर्कल का एरिया निकालना है आपको, तो आपका रेडियस दे रखा है, रेडियस is equal to 5, ठीक है। अब आपको सर्कल का एरिया प्रिंट करना है, पर आपको पाई का वैल्यू पता नहीं है, ठीक है। तो इसके अंदर एक पाई का वैल्यू दिया भी रहता है, मैथ डॉट पाई। तो ये आपको मैथ का जो पाई का वैल्यू होता है 3.1415 करके वो आपको दे देगा, into RADIUS into RADI। तो ठीक है, तो ये आपका सर्कल का एरिया प्रिंट कर देगा इधर, ये देखो। पर अगर खाली आपको पाई का वैल्यू प्रिंट करना है तो ये हटा दो, तो इधर पाई का वैल्यू प्रिंट हो गया 3.141592 एंड सो ऑन। इतना ज़्यादा याद करने का ज़रूरत नहीं पड़ता है। और हाँ, मैथ में एक और आपका वैल्यू बहुत यूज़ में आता है ई। मैथ में एक ई वैल्यू रहता है, उसका आपका रहता है 2.7182 करके रहता है। तो आप उसको यूज़ करना चाहो तो ये देखो आप उसको मैथ डॉट ई करके यूज़ कर सकते हो। इधर वैल्यू प्रिंट कर दिया मैंने।
और उसके साथ साथ अगर आपको खुद से ट्राई करना है तो आप खाली सिंपली लिखो मैथ डॉट, उसके बाद आपके पास बहुत सारे ऑप्शंस आ जाएंगे, आप बहुत सारे ऑपरेशन इसमें परफॉर्म कर सकते हो, ठीक है। आप घर पे बैठ के ट्राई करना। अधिकतर चीज़ का यूज़ अभी बेस लेवल पे नहीं आने वाला है, इसलिए मैं बता नहीं रहा हूँ, लेकिन आपका मन करे तो आप जाना इधर और घर पे बैठे बैठे थोड़ा ट्राई करना खुद से कि और क्या क्या है, मैं उसको यूज़ कैसे कर सकता हूँ, गूगल वगैरह यूज़ करना। तो आज के लिए बस इतना ही, thank you. Video अच्छा लगे तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कर देना, और नीचे कोई भी डाउट हो तो कमेंट सेक्शन में पूछ लेना, मैं उसका जवाब आपको दे दूँगा। Bye bye.